हेलो स्टूडेंट, आप सभी का जो है स्वागत है सेमेरिटन डिफेंस एरेना के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और आज का जो है बेटा रिकॉर्डिंग लेक्चर है और आप जानते हैं कि आज दीपावली का त्यौहार है, तो हम दीपावली के इस सुनहरे मौके पर कुछ ऐसा कदम बिल्कुल ना उठाएं जिससे हमारे घर वालों को परेशानी हो, पास पड़ोस को परेशानी हो और साथ में आ, नेचर को होने वाली जो परेशानी है वो हो। ठीक है, तो आ, हमें सिर्फ सिंपली जो है एक दीपक जलाना है और दीपक एक पॉजिटिव एनर्जी का सोर्स होता है, उसका यूज करना है, ना कि हम उन पटाखों का इस्तेमाल करें जिससे हमारे नेचर में ढेर सारे बदलाव हों, क्योंकि आने वाली जो समस्याएं हैं उनका भी सामना हम ही को करना है। तो हम उन समस्याओं से क्यों घिरें, अपने आप को क्यों घेरें, हम पॉजिटिव एनर्जी फैलाने का काम करें, ना कि हम अपने ही जाल में फंस करके उस निगेटिविटी में फंस जाएं। तो वो नहीं करना है बिल्कुल। तो इसलिए आप पटाखों से दूर रहिए, ठीक है ना। ये लाइफ के लिए इंजरियस है और साथ में इसके अलावा आपके हेल्थ के लिए इंजरियस है, ठीक है। तो इन सब से आपको बचना है और एक सही तरीके से दीपावली के त्यौहार को मनाना है, ठीक है। तो एक बुराई पर अच्छाई की जो जीत है ना, उसे हमको बिल्कुल साबित करना है, ना कि हम ऐसा काम करके उसे फिर से अपने ही जाल में फंसने का काम करें, ठीक है। तो एक बार सभी को हमारी तरफ से, हमारी पूरी सेमेरिटन टीम की तरफ से बहुत बहुत दीपावली की ढेर सारी बधाइयाँ, ठीक है ना, शुभकामनाएं। और आप लोग अच्छे से त्यौहार को सेलिब्रेट करें, बस इतना ही है, ठीक है। चलिए, तो आज बेटा जो है हम नए लेक्चर को शुरू करेंगे। सॉरी, लेक्चर जो है टू है, एक लेक्चर हो चुका था पहले, हमने डिस्कस किया था, Digestive System की बात की थी। तो उस Digestive System में हमने आपको बताया, एक बार रिकॉल करा दें आपको पीछे की जो भी बातें हो चुकी थी ना, आपसे हमने डिस्कस कर लिया था, उसको थोड़ा सा एक बार रिकॉल करा दे, फिर हम पीछे वापस अपने सॉरी उसके आगे जो है डिस्कस करेंगे कि क्या क्या अभी और हमको पढ़ना है, ठीक है। तो पीछे हमने जो देखा ना, फ्लैशबैक में आपको ले चलते हैं, वहाँ हमने बताया आपको कि Digestive System में digestion का क्या रोल है, और उसके अलावा Digestive System में हमने आपको बताया कुछ ग्लैंड हैं, कुछ आर्गन हैं जो अपना अपना काम करते हैं, digestion में रोल प्ले करते हैं। जैसे हमने कई सारे नाम बताए थे आपको ना, एलिमेंट्री कैनाल में नाइन मीटर की लंबाई का जो एलिमेंट्री कैनाल था उसमें ढेर सारे पार्ट थे। थोड़ा सा एक हैबिट जो बनी हुई है ना कमेंट्स देखने की, तो वो एक्चुअली में बार बार वो कहीं ना कहीं माइंड को ले जा रहा है, ठीक है ना। तो आज कुल मिला के हम आपसे इंटरेक्ट ऐसे ही नहीं कर पा रहे हैं, हाँ, लेकिन इतना ज़रूर है कि जब आप लेक्चर को देखेंगे तो समझ लीजिए कि वो इंटरेक्शन आपके साथ बिल्कुल हमारा बना हुआ है, ठीक है। तो देखा हमने एलिमेंट्री कैनाल जो 9 मीटर की होती है, उस 9 मीटर की एलिमेंट्री कैनाल में अलग अलग आपने पार्ट देखे थे। जैसे क्या देखा था, जैसे हमने आपसे कहा भैया कि माउथ देखा था, माउथ में अगर हम बात करें तो टीथ और टंग देखे थे, ओरल कैविटी है पूरा माउथ का हिस्सा। माउथ के बाद हमने देखा था क्या, एक ऐसा एरिया पड़ा था, खाली एरिया, कॉमन रास्ता, जहां से हवा और खाना दोनों जाता है। नोज का भी एरिया वहीं खुलता है, नोज का भी रास्ता जाके वहीं खुलता है, माउथ का भी जो हिस्सा जाके वहीं खुलता है, अंदर फेफड़े से जो भी हवाएं आती हैं वो भी वहीं खुलती हैं, और खाने वाला स्टमक का जो कंटेंट है ईसोफेगस से वो भी आके यहीं खुलता है। तो एक ऐसा कॉमन रास्ता ना, चौराहा नहीं पंचराहा, फेरिंग्स बताया था आपको। फेरिंग्स पांच राहों का समूह है। पांच राह क्या बताया था, दो तो हो गए ऐसे ही जो नोज से लेते हैं वो गया, दूसरा मुंह से गया, दो हो गए, ठीक है ना। लंग से जो आया है वो भी यहीं खुला है, तीन हो गया। Digestive system में खाने वाले स्टमक का जो कंटेंट आया वो भी यहाँ खुला, तो टोटल कितने हो गए, चार। और एक हमने बताया था कान का भी हिस्सा आकर के वहीं खुलता है। तो कुल मिला के हमारे पास चौराहा ना बोल के पंचराहा है, ये पांच राहों का समूह है। कौन, फेरिंग्स। और फेरिंग्स के बाद हमने आपको बताया था क्या, एक खाने वाली नली, एक कौन सी हवा वाली नली। तो हवा वाली नली को हम हवा वाले में पढ़ेंगे, रिस्पायरेशन में पढ़ेंगे ना, एकदम साफ क्लियर कट, कुछ झाम नहीं करना है। हवा वाली नली को ढाका गया है एक ढक्कन के जरिए। एक बार आप जो पहले का वीडियो देखे हैं, ठीक है ना, इसमें आप देखेंगे आपको वही रिकॉल हम करा रहे हैं ना। अगर 10 मिनट के लिए आप उसको देख लेंगे तो मोटा मोटा आपका पूरा रिवाइज हो जाएगा, कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। फिर हमने देखा कि जो आ, खाने वाली नली है उस पर कोई ढक्कन नहीं होता है, उसे हम एसोफेगस बोलते हैं, ठीक है ना, फूड पाइप बोलते हैं, खाने की नली बोलते हैं, ग्रास नली बोलते हैं ना। लेकिन जो दूसरी नली है ना, जहां से हवा जाती है, वो नली क्या है, वो नली है विंड पाइप ट्रेकिया है। तो वो हम रिस्पायरेशन में जानेंगे। वो हवा वाली नली बंद है एक ढक्कन से, जिसका नाम क्या है, एपिग्लाटिस है। क्यों ढक्कन से बंद है? क्योंकि खाना खाते समय ना वो खाना का खाने का पार्टिकल जो है वो हमारी हवा वाली नली में ना जाए, इसलिए वहां पर क्या होता है, ढक्कन एपिग्लाटिस होता है, ठीक है।
ठीक है, एक आपको हमने डायग्राम बनाया था, बताया था, उस डायग्राम को एक बार फिर से देख लीजिएगा, बहुत आसान है। ठीक है, फिर आपको बताया कि ईसोफेगस पड़ेगा, ईसोफेगस के बाद अगली जो, अगला जो पाथवे होगा वो क्या होगा, स्टमक होगा, होगा, पेट होगा। स्टमक के बाद फिर छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन होगी, फिर उसके बाद बड़ी आंत लार्ज इंटेस्टाइन होगी। भैया हमने आपको बताया कि जो बड़ी आंत है उसमें किसी भी प्रकार का कोई digestion नहीं होता है, केवल पानी सोखा जाता है बस उसके जरिए। कंप्लीट फूड का जो digestion होता है, कंप्लीट जो पाचन होता है खाने का, वो कहाँ होता है, छोटी आंत में होता है। छोटी आंत और बड़ी आंत में हमने आपको एक बात बताई थी बड़ी इंटरेस्टिंग कि छोटी आंत देखने में छोटी नहीं है, वो नाम छोटा क्यों है, क्योंकि हमने बताया था उसके अंदर का ल्यूमेन क्या है, सकरा है, सकरा है, ठीक है ना, एरिया कम है और लंबाई ज़्यादा होती है। छोटी आंत को बोला गया है छोटी क्यों, ताकि उसका लूमेन सकरा है। बड़ी आंत को बड़ी क्यों बोला गया, कि उसके अंदर का एरिया क्या है, ज़्यादा है, ठीक है ना। बल्कि बड़ी आंत लंबाई में छोटी होती है, छोटी आंत बड़ा लंबाई में बड़ी होती, ठीक है। तो छोटी आंत में पूरी तरीके से खाने का पाचन हो जाता है और पूरी तरीके से अवशोषण absorption भी हो जाता है, कहाँ, छोटी आंत में, ठीक है। यहाँ तक बात हुई थी। फिर हमने छोटी-छोटी बातों को लेकर के बताया था कि माउथ में अगर हम कहें तो टीथ और टंग आएगा। टंग की बात करें तो टंग का काम होता है क्या, सिंपली टंग का काम बोलने में, जो हमारे आप, आप बातें सुन रहे हैं, हम लैंग्वेज को मॉडिफाई कर रहे हैं जीभ की मदद से, टंग की मदद से, तो स्पीक करने में, बोलने में हेल्प करती है। जो भी खाना खाते हैं लार के साथ मिलाने का काम करती है। फंसे हुए फूड के पार्टिकल टीथ के बीच जो फंसे उनको निकालने का, मुंह की सफाई करने का काम करती है, ठीक है ना। क्या कहते हैं, टेस्ट बड जो होते हैं वो कहाँ पाए जाएंगे, इसी पर पाए जाएंगे, टंग पर पाए जाएंगे, जो स्वीट के लिए, मीठे के लिए, खट्टे के लिए, नमकीन के लिए, सब के लिए पाए जाते हैं। और ये टेस्ट बड मर जाते हैं कब, बुखार के समय, फीवर में। इस वजह से हमको खाने का जो स्वाद है वो क्या हो जाता है, बिगड़ जाता है। फिर हमने जिक्र किया था कि जो टीथ है, टीथ चार प्रकार के दांत होते हैं, और दांत की बात अगर करें तो उसमें दो लेयर है। सबसे बाहर वाली लेयर का नाम क्या था, इनेमल, और उसके नीचे वाली लेयर का नाम डेंटाइन था। इनेमल सफ़ेद कलर का सबसे कठोर भाग होता है आपके पूरे बॉडी का। उसके बाद अगर कोई कठोर होता है तो उसी इनेमल के नीचे दूसरा दांत में हिस्सा होता है जिसका नाम डेंटाइन है। तीसरे नंबर पर हमारी हड्डी आती है मजबूती के रूप में, बताया था आपको, ठीक है। दांत चार प्रकार के होते हैं, इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर की बात किया था। और ये चारों प्रकार के दांत का काम होता है सिंपली क्या, फूड को तोड़ना, बड़ी-बड़ी रोटियां या फूड के पार्टिकल को तोड़ करके छोटे में कन्वर्ट करना ताकि उस पर एंजाइम काम करके अच्छे से पचा सके, ठीक है ना। अब इसके बाद हमने आपको बताया टीथ के बाद डेंटल कैरी बात की थी, डेंटल कैरी क्या होता है, तो कहा था डेंटल कैरी और डेंटल प्लेक ना, तो हमने कहा था स्ट्रेप्टोकोकस म्यूटेंट एक बैक्टीरिया है, म्यूटेंस, जो बैक्टीरिया क्या करता है कि जो फूड के पार्टिकल होते हैं फंसे होते हैं वो उनको बैक्टीरिया कन्वर्ट कर देता है किसमें, लैक्टिक एसिड में। और ये लैक्टिक एसिड एक एसिड है जो धीरे धीरे हमारे इनेमल को, ऊपर वाली सफ़ेद वाली लेयर को धीरे धीरे क्षरण करता है, नुकसान पहुंचाता है और बाद में दांत काला पड़ जाता है, जिसको कीड़े लगना बोलते हैं, वही डेंटल कैरी है। कभी कभी कुछ गंदगी से साफ तरीके से हम सॉरी हम दांत को अच्छी तरीके से रेगुलरली ब्रश नहीं कर पाते, साफ नहीं कर पाते, तो फूड पार्टिकल फंसा रहता है, वो बैक्टीरिया ग्रो करते करते ग्रो करते करते क्या करेगा, एक लेयर बना लेगा येलो कलर का, जिसे हम क्या बोलते हैं, डेंटल प्लेग बोलते हैं। ये बीमारियों में आ गया। फिर हमने आपको बताया कि तीन पेयर की सलाइवरी ग्लैंड होगी ना, एक पैरोटिड, एक होगी यहाँ पर एक पेयर सबलिंग सब मैंडिबुलरी, और जीभ के नीचे सबलिंगुअल। तीन पेयर की ये जो ग्लैंड हैं, ग्रंथियां हैं, ये तीनों पेयर की जो ग्रंथियां हैं क्या निकालेंगी, सलाइवा निकालेंगी, लार निकालेंगी। और लार में होती है एंजाइम, एंजाइम का नाम क्या है, सलाइवरी एमाइलेज या टाइलिन है, और वही एंजाइम करेंगे, अरे होगा, ठीक है ना। तो सलाइवरी एमाइलेज क्या करेगी, डाइजेस्ट करेगी किसको, जो भी हम स्टार्च खाते हैं, लेकिन पूरी तरीके से डाइजेस्ट नहीं कर पाएगी भाई, केवल 30% स्टार्च को डाइजेस्ट कर पाएगी। स्टार्च किससे मिलके बना है, ग्लूकोज से, ठीक है ना। तो इस वजह से हमको मीठा लगने लगता है। बाकी थोड़ा बहुत सिंपल शुगर भी डाइजेस्ट होता है, बाकी और किसी भी प्रकार का कोई digestion माउथ में नहीं होता है। फिर हमने कहा था फेरिंग्स में कोई digestion नहीं ना, ट्रेकिया में कोई digestion नहीं। लेस्ट नेक्स्ट हम गए थे कहाँ, स्टमक में। तो स्टमक में हमने देखा था क्या, स्टमक में हमने देखा था कि जो स्टमक है वहाँ पर उसकी वाल पे तीन चीज़ें थी ना, एक तो क्या हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकाला था HCl ना, एक क्या, एक बताया था आपको पेप्सिन एंजाइम वो निकली थी, और तीसरा क्या म्यूकस, म्यूकस। ये तीन चीजें निकली थी कहाँ, स्टमक की दीवार से, पेट के अंदर वाली दीवार से। अब पेट का अगर स्ट्रक्चर देखें ना स्टमक का, तो जे शेप बैग लाइक स्ट्रक्चर है, सबसे ज़्यादा फैलने वाला आर्गन है ना। यहाँ तक हमने बात आपसे की थी। अब हम इसको आगे बढ़ाएंगे, ठीक है ना। तो आप फास्ट करके और रिवाइज कर सकते हैं स्पीड बढ़ा करके, ठीक है ना। इसलिए हमने आपको थोड़ा सा स्लो मोड में बताया, आप तेज मोड में ये करके देख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ेंगे। तो हमने जिक्र किया था कि अगर स्टमक की बात हमने की थी कि ये सब चीज़ें पाई जाती हैं। तो एक सवाल आता है बड़ा इंपॉर्टेंट भैया बता दें कि मान लीजिए कि कभी पेट वाली वाल डैमेज हो जाए, स्टमक की वाल डैमेज हो जाए, तो स्टमक की वाल कैसे डैमेज हो सकती है? मान लो कोई अल्सर हो जाए पेट में, पेप्टिक अल्सर बोलते हैं, किससे होगा? बैक्टीरिया से, हेलिकोबैक्टर ना, हेलिकोबैक्टर की मदद से, अ, से की वजह से पेप्टिक अल्सर होता है। पेप्टिक अल्सर हो गया तो उसकी वाल क्या हो गई? डैमेज हो गई। डैमेज हो गई तो क्या निकले निकलेगा? हाइड्रोक्लोरिक एसिड अच्छी तरीके से नहीं निकल पाएगा क्योंकि वही निकालती थी। पेप्सिन एंजाइम निकलता है वो भी सही से नहीं निकल पाएगा। तो बताइए खाने का हमारे digestion क्या होगा? वीक पड़ जाएगा, ठीक है ना, खाना अच्छी तरीके से डाइजेस्ट नहीं होगा ना। अब जो एसिड बनेगा वो धीरे धीरे क्या करेगा? हमारी ही वाल को डैमेज करेगा। और तो कहने का मतलब ये कि अगर ये पूछा जाए सवाल में कि अगर स्टमक की वाल डैमेज हो जाए तो क्या होगा, तो आप सिंपल बता सकते हैं कि अगर वाल डैमेज हो जाएगी तो सिंपल सी बात है कि प्रोटीन का digestion नहीं होगा। हालांकि प्रोटीन पूरी तरीके से डाइजेस्ट नहीं होती है, फिर भी हम आपको बता दे रहे हैं। तो चलिए ये ध्यान रखना, और नोट में हम आपको कुछ बातें बता रहे हैं, इनको नोट कर लीजिए लाल, ठीक है ना। सवाल आता है इस पे, आया है NDA में, ठीक है। चलिए तो चलते हैं, हम्म आते हैं नोट में, देखते हैं क्या हम बताने जा रहे हैं आपको, ठीक है। अगर बात करें किसकी, HCl की, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है ना, वो रिलीज होता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड सोचिए एक ऐसा एसिड है अगर किसी भी बॉडी पर डाल दिया जाए नॉर्मली तो बॉडी का कोई हिस्सा बचेगा नहीं, झुलस जाएगा, जल जाएगा ना, हड्डी तक गल जाती है किसमें, हाइड्रोक्लोरिक एसिड में। लेकिन वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारे पेट में होते हुए भी हमारे पेट को डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा है, गला नहीं पा रहा है। क्यों? उसके पीछे जिम्मेदार है हमारा कौन? म्यूकस। क्या जिम्मेदार है? म्यूकस। तो हम लिखेंगे म्यूकस, ये ध्यान रखना, mucus protects, mucus protects to our stomach wall. Mucus किसको प्रोटेक्ट करता है? स्टमक वाल को, स्टमक की दीवार को प्रोटेक्ट करता है कौन? म्यूकस, ठीक है ना। From, from excoriation, excoriation एक्सकोरिएशन मतलब क्या? क्षरण होना, क्षरण होना, क्षय होना ना, गल, गलने से बचाने का काम करती है, from excoriation of hydrochloric acid. ठीक है, ये बात ध्यान रखना लाल, एक इंपॉर्टेंट बात है ना सवाल के लिए। पूछ सकता है आपसे कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारे पेट में होता है, फिर भी हमारा पेट वैसे रहता, हमारी बॉडी वैसे रहती, क्यों नहीं एक्सकोरिएट होता, क्यों नहीं जलता है, क्यों नहीं खराब होता है, गल जाता है? उसके पीछे जिम्मेदार कौन है? म्यूकस। कौन जिम्मेदार है? म्यूकस। ठीक है ना, इसको कौन बनाती है? म्यूकस नेक सेल बनाती है, वहीं स्टमक की ही सेल है। ठीक है ना, चलिए अच्छा, अगला जो पेप्सिन होती है, पेप्सिन, हाँ एक और बात, hydrochloric acid, hydrochloric acid activate, activate the pepsinogen, pepsinogen, pepsinogen क्या है? इनएक्टिव है, क्या है? इनएक्टिव है। Activate the pepsinogen into pepsin by acidic pH. ठीक है, सोचो वो पेप्सिन एंजाइम काम ही नहीं कर पाएगी। वो पेप्सिन एंजाइम काम क्यों नहीं कर पाएगी? क्योंकि उसको काम करने के लिए पहले जगाना पड़ेगा, और जगाने के लिए कौन चाहिए? हाइड्रोक्लोरिक एसिड चाहिए। बिना एचसीएल के पेप्सिनोजन जगेगा नहीं और पचाएगा नहीं, आराम से बैठा रहेगा ना। आलसी प्रवृत्ति का होता है, तो आलसी वालों को जगाना पड़ता है, तो जगाने के लिए कौन चाहिए? हाइड्रोक्लोरिक एसिड चाहिए। अगर ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड ना हो तो पेप्सिन काम नहीं करेगी। समझ गए ना? चलिए आगे बढ़ेंगे ना, चलिए आगे बढ़ेंगे भैया। अगर बात करें पेप्सिन का काम क्या करेगी पेप्सिन, तो पेप्सिन प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगी बहुत छोटे में ना, कंप्लीट digestion नहीं करेगी, पार्शियल digestion करेगी। तो अगला पॉइंट लिखेंगे, यहाँ तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, देख लीजिएगा आप, जहाँ कोई दिक्कत हो वीडियो को रोक करके स्लो मोड में चला के या रिपीट करके देख सकते हैं। उसके अलावा भी समझ में नहीं आता तो अगले लेक्चर में हमसे पूछ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे।
नेक्स्ट बात करेंगे लाल ना, आ, हम्म, अगर बात करें किसकी, आ, प्रोटीन की, तो जो प्रोटीन है, जो प्रोटीन कहाँ है, स्टमक में है, वो प्रोटीन को पेप्सिन क्या करेगी भैया, पेप्सिन जाग गई है ना, पेप्सिन पहले सो रही थी, किसने जगाया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड ने जगाया कि जाग जाओ ना, काम आ गया है तुम्हारा ना। नुसरत जहां ने खाया है क्या, प्रोटीन, और मीट खाया है, उस मीट को पचाना है, तो कैसे पचेगा भैया, यही उपाय है। तो प्रोटीन जो कि मीट में या कहीं पर जो भी मिलेगा जहाँ से, उसको जो हमने खाया है उस पेप्सिन को जगाने वाला एच सी एल ना, उसने काम अपना कर दिया है। अब ये पेप्सिन जागने के बाद इस प्रोटीन को, ध्यान देना, P for pepsin, P for protein, उसी पे काम करेगी। और पी फॉर पार्शियल, पार्शियल मतलब पूरी तरीके से नहीं, आंशिक रूप से, आंशिक रूप से थोड़ा पाचन करेगी, पूरा कंप्लीट digestion नहीं करती है, ये बात ध्यान रखना। तो पेप्सिन क्या करेगी, डाइजेस्ट करेगी प्रोटीन को, किसमें, प्रोटियोजेज और पेप्टोन्स में, किसमें, पेप्टोन्स एंड प्रोटिएजेस, ठीक है ना। ये क्या है, पार्शियल, पार्शियल मतलब आंशिक, आंशिक रूप से, आंशिक रूप से पचाएगी, आंशिक रूप से पचाएगी, पार्शियल। पूरा कंप्लीट digestion प्रोटीन का नहीं होता, ध्यान रखना। कंप्लीट digestion अभी तक कहीं नहीं हुआ है, ना तो मेरे लाल माउथ में और ना तो स्टमक में, तो सॉरी इसमें तो होता ही नहीं है ग्रास नली में, और ना तो फेरिंग्स में होता है। पहला कंप्लीट हुआ नहीं, दूसरा होता ही नहीं, तीसरे में होता ही नहीं, स्टमक में आए तब भी अभी इनकम्प्लीट है, समझ रहे हैं ना। हाँ ध्यान रखना, अभी छोटी आंत में पहुंचेंगे तब digestion बढ़िया होगा, ठीक है ना। छोटी आंत, छोटी आंत में जब आएंगे तो कंप्लीट digestion होगा। कैसे होगा, किसकी मदद से होगा, उसका भी एक डायग्राम बताएंगे, वही पढ़ लो, खत्म कहानी, ठीक है ना। ज़्यादा डिटेल नहीं पूछा जाता है लाल, ठीक है। तो ये इनकम्प्लीट digestion, अभी जो ये पूरा पचा नहीं है, अभी जो ये प्रोटीन पूरा पचा नहीं है, नुसरत ने क्या खाया, मीट खाया, मीट पूरी तरीके से पेट में ना पचा, बस थोड़ा तोड़ दिया गया है बस।
थोड़ा तोड़ दिया गया है बस, किसको? प्रोटीन को। आगे बचा खुचा कहाँ टूटेगा? इंटेस्टाइन में। कहाँ? छोटी आंत में। समझ रहे हैं ना, छोटी आंत में टूटेगा, वहां पर बढ़िया बढ़िया एंजाइम आएंगे ना, मजबूत मजबूत ताकतवर वाली एंजाइम, जैसे कौन? ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन ना, ये सब एंजाइम आएगी, इरेप्सिन, ऐसी एंजाइम की जो कहेगी बस अब तो तुम्हें यहाँ से जाने नहीं देंगे जब तक हम तोड़ करके फ्री नहीं कर देंगे, तुमको आज़ाद नहीं कर देंगे। समझ गए ना? तो चलिए, ये था किसका? ये था स्टमक की कहानी। तो स्टमक में कंप्लीट digestion नहीं होता है, ठीक है। लाइपेज एंजाइम होती है लेकिन उतना अच्छे से पूरा पचा नहीं पाती है, ठीक है। हाँ, मिल्क का प्रोटीन का थोड़ा बहुत digestion होता है, आपको बता दें ना, milk are milk protein, milk protein, milk protein का नाम क्या है? Casein. Casein is digested, is digested by, milk protein is digested by, बच्चे में, छोटे बच्चे में एंजाइम होती है, कौन? वो एंजाइम डाइजेस्ट करेगी किसको? मिल्क की, दूध वाली प्रोटीन को। नाम उसका रेनिन है। क्या नाम है? रेनिन है, रेनिन। लेकिन किसमें? Milk protein is digested by rennin, rennin enzyme in child या नियोनेट्स। नियोनेट्स, नियोनेट्स क्या होते हैं? नवजात शिशु, नवजात शिशु, छोटा बच्चा, नवजात शिशु, नियोनेट्स या चाइल्ड ना, जो दूध पीता है। और देखा होगा आपने, दूध तो पिला दिया मम्मी ने, थोड़ी देर बाद जब उल्टी करता है तो दही जैसे थक्के जैसे करता है। क्यों करता है? क्योंकि जो उसके पेट के अंदर एंजाइम है रेनिन, वो क्या करता है? दूध को तोड़ देता है, कोगुलेट कर देता है, थक्का बना देता है, प्रोटीन कोगुलेट कर जाती है टूट करके। किसकी? मिल्क प्रोटीन केसीन। कौन तोड़ता है? रेनिन। छोटे बच्चे में ये होता है, समझ रहे हैं ना।
हम सब में एडल्ट में पेप्सिन यही काम करती है, पेप्सिन। और ज़्यादा पुराने हो जाएंगे तो हम सब में पेप्सिन अच्छी तरीके से दूध को पचा भी नहीं पाती, इसलिए दूध बूढ़ों में नहीं पचता है, यंग में तो पच जाएगा। जो बूढ़े होते हैं उनके लिए दूध से बढ़िया दही होती है, समझ रहे हैं ना। दही सबसे बढ़िया digestion में रोल प्ले करती है, विटामिन बी ट्वेल्व भी मिलता है, ठीक है ना। और विटामिन बी ट्वेल्व आपको बता दें मेरे लाल, स्टोर होता है कहाँ? स्टमक में। विटामिन बी ट्वेल्व का जो फैक्टर है वो स्टमक में ही होता है। जब आपको विटामिन पढ़ाएंगे बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन, ठीक है ना, तो यहीं पर वो उसके लिए फैक्टर जाना जाता है स्टमक में। तो इतना बात ध्यान रखना आपने, ठीक है ना, रखना। Enzyme is rennin enzyme, milk protein is digested by digested by rennin enzyme in in किसमें? चाइल्ड या नियोनेट्स, नवजात शिशु में, ठीक है ना। हेंस इस प्रकार से neonates vomit coagulated form of milk. इसलिए छोटा बच्चा जब उल्टी करता है तो कोagulated मतलब थक्के जैसा, कोagulate मतलब थक्का, थक्का, धक्का नहीं, थक्का, थक्के के फॉर्म में उल्टी करता है दूध के, ठीक है ना। कौन? छोटा बच्चा। तो यहाँ तक कहानी भैया स्टमक की हो गई। अब हम बढ़ेंगे स्टमक के बाद कौन सा आगे, नेक्स्ट है स्टमक के बाद इंटेस्टाइन। क्या आएगा? इंटेस्टाइन। तो अगला है इंटेस्टाइन, छोटी आंत। हाँ, गाय भैंस जो होते हैं, जुगाली करने वाले जो पशु होते हैं ना, जुगाली मतलब पागुर करने वाले, आपने देखा होगा गाय भैंस को ना, बकरी को खाने के बाद पहले कुछ के बाद बैठेंगे तो मुंह क्या करेंगे, वो चलाते रहते हैं ना, और यहाँ बगल से फोम जैसा निकलता रहता है। एक्चुअली में करते क्या है वो, पहले क्या करते हैं, वो खाते चले जाते हैं, कूचते ही नहीं। तो स्टमक में उनके चार पार्ट होते हैं, ठीक है ना, वो उसको कंपाउंड स्टमक बोलते हैं, और वहाँ से जो खाना पहले खा गए हैं उसको वापस लाके माउथ में फिर से कूचते हैं, तो वही पागुर करना, रिगर्गिटेशन बोलते बोलते हैं, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, ये अलग हो गया, जुगाली करने वाला रूमिनेंट एनिमल ना। अब अगर बात करें इंटेस्टाइन की, तो इंटेस्टाइन में कौन? स्मॉल इंटेस्टाइन। कौन से इंटेस्टाइन? स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन।
स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत, ठीक है ना। छोटी आंत की बात अगर हम करें तो छोटी आंत बताया आपको कि छोटी नहीं है, नाम छोटा क्यों है? उसका ल्यूमेन छोटा है, लेकिन लंबाई क्या है? बड़ी है। तो अगर हम छोटी आंत की बात करें तो यहाँ पर क्या-क्या आएंगे? यहाँ पर आपको कई चीज़ें आएंगी। एक तो जूस आएगा, कौन सा? लीवर वाला जूस, बाइल जूस। दूसरा जूस आएगा मेरे लाल किसका? पैंक्रियाज का जूस। दो जूस मिलेंगे। और तीसरा स्मॉल इंटेस्टाइन की दीवार एक और जूस निकालेगी, सक्कस इंटेरिकस। तो तीन जूस आके काम करते हैं और तीनों जूस मिलके बचे खुचे बचे खुचे जो कंप्लीट digestion नहीं हुए हैं उन सब को पूरी तरीके से डाइजेस्ट करके बदल देती है। कहाँ? सिंपल में। तो कॉम्प्लेक्स फूड को, बड़े बड़े फूड को छोटे छोटे फूड के पार्टिकल में कन्वर्ट करना ही digestion कहलाता है। और digestion कंप्लीट कहाँ होता है, पूर्ण कहाँ होता है, खत्म कहाँ होता है, कि कहाँ तोड़ करके पूरी तरीके से खत्म करके उसको सिंपल में कन्वर्ट कर देंगे ना। मतलब कंप्लीट करना क्या है, पहले हमारी बात को समझिए। जैसे मान लीजिए हमने क्या किया भैया, आपको एक सिंपल एग्जांपल बता रहे हैं, उसको समझना ध्यान से ना। मान लीजिए हमारे पास एक हज़ार मोतियों की माला है। कितनी है? एक हज़ार मोतियों की माला है। अब ये एक हज़ार मोतियों की जो माला है, हमने क्या किया, इसको तोड़ करके सबको अलग करना है। एक हज़ार मोती पिरोए गए हैं एक धागे में, ये बड़ा मालिक्यूल हो गया, इसको कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल बोलते हैं। और जब हर एक मोती को तोड़ करके हम फ्री कर देंगे, आज़ाद कर देंगे, तो ये कहलाएगा कंप्लीट क्या? digestion. अब किसमें हो गया? एक एक अकेले अकेले में हो गया, मतलब सिंपल हो गया। पहले सबका मिला हुआ क्या था? कॉम्प्लेक्स। अब जब तोड़ के सबको अलग कर दिया, एक हजार मोतियों को अलग अलग कर दिया, तो कहलाया सिंपल। तो कॉम्प्लेक्स को सिंपल में कन्वर्ट करना ही digestion तो है। और digestion कहाँ कंप्लीट होता है? छोटी आंत में। शुरुआत कहाँ हुआ? माउथ से। मान लो माउथ में स्टार्च एक बड़ा मालिक्यूल है जो एक हजार ग्लूकोज से मिलके बना है। अब एक हजार ग्लूकोज का मालिक्यूल यहाँ पूरा नहीं टूटा, ठीक है, मान लीजिए सौ मालिक्यूल टूट गया, तो सौ टूट गया, अभी क्या नौ सौ टूटे हैं? नहीं टूटे हैं। तो क्या पूरी तरीके से कंप्लीट digestion हुआ? नहीं हुआ। क्या आपने पूरी तरीके से उसको आज़ाद किया? नहीं आज़ाद किया। तब फिर क्या करेंगे? आगे बढ़ेगा, स्टमक में जाएगा। स्टमक में भी मान लो पूरा नहीं पचा।
ठीक है, स्टमक में मान लीजिए पूरा नहीं पचा, तो पूरा नहीं पचा तो फिर मान लीजिए चार पाँच सौ तोड़ दिया और तो अभी भी पाँच सौ छः सौ बचे हैं। पहले सौ तोड़ा, अब चार सौ तोड़ा, पाँच सौ टूट गए, अभी पाँच सौ बाकी हैं, तब भी क्या कंप्लीट digestion किया? नहीं किया। अब उस बचे हुए पाँच सौ को कहाँ ले गए? छोटी आंत में। छोटी आंत में तीन जूस मिले, पैंक्रियाज वाला जूस मिला, लीवर वाला जूस मिला, इंटेस्टाइन वाला जूस मिला। तीनों जूस मिलके अचानक उस पर हमला कर दिए। अब जो बचा पाँच सौ था वो भी टूट के आज़ाद हो गया। तो बताओ पूरी तरीके से आज़ादी कहाँ मिली? पूरी तरीके से आज़ादी मिली मेरे लाल छोटी आंत में। तो छोटी आंत में कंप्लीट digestion होता है, इस बात को आप दिमाग में याद रखिएगा, ठीक है। तो आइए जो छोटी आंत में घटनाएं होती हैं उनको थोड़ा सा जान लें और उसके बाद फिर बड़ी आंत पर आएं, ठीक है। चलो एक डायग्राम बनाएंगे ना, एक डायग्राम बनाएंगे मेरे लाल। अगर इस डायग्राम की बात करें तो इसी से कहानी हम बहुत कुछ खत्म कर देंगे श्योरली, ठीक है ना। तो बात करें क्या, स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत। तो छोटी आंत की बात करें ना, चलो भैया ये क्या है, यहां से ईसोफेगस आया, ठीक है ना। ईसोफेगस से मेरे लाल स्टमक आया, स्टमक के बाद यहां से स्टमक में वाल्व होता है। अब यहां अगर बात करें तो यहां से छोटी आंत शुरू हो गई, ठीक है। ये क्या है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, मान लो, मान क्या लें है ही ना, छोटी आंत है भैया। छोटी आंत में मेरे भाई यहां से लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसका नाम क्या है, पैंक्रियाज है, ठीक है। तो ये जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने में समझ आ रहा है, इसका नाम क्या है, पैनक्रियाज है। पैंक्रियाज क्या है, अग्न्याशय है।
अग्न्याशय, अग्नि जलाने वाला। अग्नि क्या जलाएगा? अरे ऐसी आग जलाएगा, यहाँ पर ऐसी ऐसी एंजाइम होती हैं जो पूरी तरीके से आग लगा देती हैं फूड में। अरे इसका मतलब ये नहीं कि पेट में आग लग जाएगा, नहीं, जो खाना है उसको डाइजेस्ट करने में, ठीक है ना। तो भैया पैंक्रियाज, यहाँ पर जो जूस निकलेगा उसका नाम क्या है? पैंक्रियाटिक जूस। क्या नाम है? Pancreatic juice. इसमें ट्रिप्सिन एंजाइम होगी, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, ठीक है ना। और इसके अलावा लाइपेज एंजाइम होगी, लाइपेज लिपिड को डाइजेस्ट करेगी, वसा को, तेल को डाइजेस्ट करेगी, ट्रिप्सिन प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगी। चलो यहां से लिख लो, ये किसको करेगी? प्रोटीन को। और इसके अलावा क्या? लाइपेज लिपिड को डाइजेस्ट करेगी, वसा को करेगी। और क्या? न्यूक्लिएजेज, न्यूक्लिक एसिड को, न्यूक्लिक अम्ल को डाइजेस्ट करेगी, ठीक है। और कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, ये सब पाई जाती हैं। मतलब सीधी बात यह है कि इतनी एंजाइम यहाँ पाई जाती हैं कि ये कहेंगे भैया यहाँ से हम जाने नहीं देंगे, पचा के छोड़ेंगे ना। तो पैंक्रियाटिक जूस बताओ कहाँ निकलता है? पैंक्रियाटिक जूस निकलता है पैंक्रियाज से। किसी को शक कोई? पैंक्रियाज से निकलेगा, ठीक है। इसे हम क्या बोलते हैं? कंप्लीट जूस बोलते हैं। क्या बोलेंगे? कंप्लीट जूस बोलते हैं। दूसरा अगर हम आपसे कहें तो यहां पर क्या होगा? आ, हाँ, यहां पर भैया लीवर होगा। ये क्या है? लीवर। लीवर की बात करें तो यहां से वो गाल ब्लैडर में स्टोर करता है। ये क्या है? Gall bladder.
पित्त की थैली, पित्त की थैली, इसमें स्टोन हो जाता है, इसको काट के निकाल दिया जाता है। ये आके कहाँ खुलता है, किसमें खुलता है? पैंक्रियाटिक वाले जूस के नली में खुलता है। और सब आके कहाँ खुल जाते हैं? सब आके खुल जाते हैं। यहाँ क्या बनेगा? बाइल बनेगा। लीवर में क्या बनेगा? तो हम कहेंगे लीवर में बाइल बनता है। क्या बनता है? बाइल बनता है। ठीक है ना, ये ब्लू कलर दिख रहा है, ठीक है। लीवर में भैया बाइल बनता है। बाइल ये भी जूस है, बना कहाँ? लीवर में। बना कहाँ? लीवर में। ठीक है, लीवर ने बनाया कहाँ? आजाद किया छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में। ठीक है ना, छोटी आंत में। और यहाँ के जो कुछ जूस हैं, यहाँ के जो जूस हैं, किसकी दीवार? छोटी आंत की दीवार। छोटी आंत की दीवार क्या निकालेगी? सक्कस इंटेरिकस, सक्कस इंटेरिकस। ये कौन सा जूस है? सक्कस इंटेरिकस निकालेगा इंटेस्टाइनल जूस, इंटेस्टाइनल जूस निकालेगा। कितने जूस निकले बताओ हमें? एक तो पहला बाइल, एक तो दूसरा पैंक्रियाटिक जूस, एक तो तीसरा कौन सा? Intestinal juice. बताओ कितने जूस निकले, जल्दी बताओ। तीन जूस, ठीक है ना। कौन कौन? एक तो लीवर में बनने वाला बाइल जूस, दूसरा कौन सा जूस? सक्कस इंटेरिकस, छोटी आंत में बनने वाला जूस, और तीसरा कौन सा? पैंक्रियाटिक जूस, पैंक्रियाज में बनने वाला जूस। ये तीनों जूस निकल के, अरे ये हल, ये तो यही होता है, दो जूस निकल के आते हैं, बाइल वाला, पैंक्रियाज वाला, कहाँ? छोटी आंत में। अब छोटी आंत में जो खाना आया है कहाँ से आया है बताओ, बताओ कहाँ से आया है, ये बताओ कहाँ से आया है? स्टमक में से। स्टमक में कैसा पीएच था? हाइड्रोक्लोरिक एसिड था क्या? तो कैसा पीएच था? एसिडिक। कैसा था? एसिडिक पीएच था, अम्लीय था, अम्लीय था। कैसा भोजन हो गया था? अम्लीय भोजन। अम्लीय अब आगे बढ़ेगा, यहाँ आएगा तो बाइल कैसा होता है? क्षारी। कैसा होता है? बेसिक मतलब होता है क्षारी, एल्कलाइन, एल्कलाइन।
या क्षारीय, क्षारीय बोलते हैं। अम्लीय कहाँ था? अम्लीय कहाँ था? अम्ल कहाँ बना? एसिड कहाँ बना? स्टमक में ना। वो एसिडिक खाना जब आगे बढ़ा, छोटी आंत में आया, तो जूस कौन सा? इसका वाला, बाइल वाला, वो कैसा था? क्षारीय। आके इस खाने को पहले परिवर्तित कर देता है किसमें? किसमें? क्षारीय में कन्वर्ट कर देता है। सोचिए, अम्लीय से क्षारीय हो गया। अब यहाँ पर जो एंजाइम पैंक्रियाज से निकलेंगी ना, वो पचाएंगी। बची खुची एंजाइम सक्कस इंटेरिकस इंटेस्टाइनल जूस वाली वो भी निकलेंगी और पूरी तरीके से खाने को पचाएंगी। तो जब पूरी तरीके से खाना पचेगा तो किसमें कन्वर्ट होगा वो हम आपको बताने चल रहे हैं, ठीक है ना। पहले इस डायग्राम को समझ लीजिए और कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक जल्दी समझिए ना। उसके बाद बड़ी आंत आ जाएगी, बड़ी आंत के बात नहीं करेंगे। तो complete digestion and absorption of food, पूरी तरीके से खाने का पचना और सोख लेना, एब्जॉर्ब कर लेना कहाँ होता है? छोटी आंत में होता है। कितने जूस हैं इसमें? छोटी आंत में कितने जूस आएंगे? एक आएगा बाइल जूस, एक आएगा पैंक्रियाटिक जूस, एक खुद ही उसका जूस कौन? सक्कस इंटेरिकस ना, इंटेस्टाइनल जूस। आंत का खुद ही जूस, छोटी आंत का अपना खुद का जूस, लीवर से बनने वाला बाइल जूस और पैंक्रियाज में बनने वाला पैंक्रियाटिक जूस, तीनों जूस निकल के यहाँ पर खाना जो आया होता है कहाँ से? स्टमक से, वो खाने को पचा देता है पूरी तरह से, ठीक है ना। तो इतना आप बना लीजिए एक बार या स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आगे हम बढ़ेंगे किस पर, इनके जूस के काम के ना आधार पर कि ये क्या क्या करके किसमें कन्वर्ट कर देते हैं, डाइजेस्ट कर देते हैं, ठीक है। जल्दी से बना लीजिए। छोटी आंत छोटी नहीं है, बताया आपको, बड़ी है, लगभग लगभग छः सवा छः मीटर के अराउंड ना। बड़ी आंत छोटी भले होती है, लगभग डेढ़ मीटर के अराउंड होती, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे इसके बाद लाल, अब बात करेंगे digestion की कि किसमें किसमें डाइजेस्ट होके किसमें जाएगा। जल्दी से नोट कर लीजिए ना।
चलिए तो नोट कर लिया होगा, आई थिंक ये बातें समझ में आ गई, इसलिए डायग्राम बनाया। आगे बढ़ेंगे लाल, नेक्स्ट ना। तो अब हम digestion देखेंगे इसमें ना, जूस, जूस के जरिए क्या क्या digestion होगा, कौन जूस क्या काम करेगा, कौन सा जूस क्या काम करेगा ना। तो work of, work of juice, juice का काम ना, अलग अलग जो जूस पढ़े तीनों, उनका क्या काम होगा। पहला कौन सा? बाइल जूस। कौन सा? बाइल जूस, बाइल जूस ना। जो बाइल जूस होता है, जो बाइल जूस होता है उनमें एंजाइम नहीं होती, सिंपल सी बात है। बाइल जूस में एंजाइम नहीं होती, मीन्स कहते हैं हम क्या, नो एंजाइम, नो एंजाइम। याद रखना, पहली बहुत खास बात, ऐसे पूछ लेता है कि किस जूस में एंजाइम नहीं मिलेगी। भैया बाइल जूस में एंजाइम होती नहीं तो होता क्या है, साल्ट होता है और पिगमेंट होता है ना। बाइल कंटेंस, तो आगे लिखेंगे बाइल कंटेंस, बाइल रखता है, बाइल कंटेंस रखना, किसको रखना, बाइल कंटेंस क्या रखता है बाइल, तो bile contains bile salt, bile salt and pigment, and pigment ना, पिगमेंट और बाइल साल्ट रखता है। Bile contains bile salt and pigment. अच्छा, बाइल साल्ट का काम क्या होता है भैया, ध्यान रखना। तो बाइल साल्ट करेगा, बता दें आपको, बाइल साल्ट, बाइल साल्ट ये करेगा जो फूड, जो फूड आया है, कौन फूड, लिपिड, लिपिड ध्यान रखना, वसा, वसा, फैट, तेल ना, तेल वाली जो चीज़ें, वसा वाली जो आप चीज़ें खाते हैं ना, चिप्स ना, जो भी जहाँ पर भी लिपिड वाली तेल वाली चीज़ें होंगी, आयली वाली पूरी पराठा जो भी है ना, इन सब में क्या है? फैट है, वसा है, लिपिड है। इस लिपिड फैट वसा तेल को बाइल साल्ट क्या करेगा? बाइल साल्ट अगर ना हो तो ये जो वसा है इस पर काम कर ही नहीं पाएगी। कौन एंजाइम? कौन एंजाइम? लाइपेज। कौन? लाइपेज। तो बाइल साल्ट करता है लिपिड फैट वसा को इमल्सीफाई करता है। क्या करता है? इमल्सीफाई करता है। ये ध्यान रखना, इमल्सीफिकेशन करता है। व्हाट इज इमल्सिफिकेशन ना? इमल्सिफिकेशन क्या है? छोटे छोटे ग्लोब्यूल में तोड़ देना, वसा को तेल के बड़े पिगमेंट मालिक्यूल को छोटे छोटे ग्लोब्यूल में तोड़ देना। मतलब कहने का, अगर ये ये है तो इसको ये करेगा, ये ये ऐसे छोटे छोटे ग्लोब्यूल में तोड़ देना। और यहाँ पर बाइल साल्ट लगेगा। एक मिनट पहले हम आपको सिंपल बताएंगे, तब आगे बात करेंगे। पहले जो फैट है, जो लिपिड है, इस पर कौन लग जाएगा भैया? इस पर लग जाएगा बाइल साल्ट। कौन लग जाएगा? Bile salt. यहाँ पर ऊपर, इसके ऊपर कौन आ गया? Bile salt. बाइल साल्ट ने अच्छी तरीके से इसको घेर लिया कि तुमको जाने नहीं देंगे ना, घेर लिया। इसे बोलते हैं इमल्सिफिकेशन ना। अब जब ये इमल्सीफाई करेगा तो यहाँ पे एंजाइम काम करेगी। कौन एंजाइम? यहाँ पर काम करेगी लाइपेज। कौन काम करेगी? लाइपेज। बाइल क्या किया? बाइल ने उस फैट पर अपने आप को चढ़ा लिया, चढ़ा करके पहले कुछ छोटे में इसको तोड़ा है। अब लाइपेज क्या करेगी? इसको फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ देगी। तो इसके अंदर जो भैया, इसके अंदर जो ये पिक क्या कहते हैं फैट हैं, उस फैट को छोटे में तोड़ेगी। और बाद में लाइपेज क्या करेगी? लाइपेज इसको फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ देगी। फैटी एसिड और किसमें? ग्लिसरॉल में। याद रखना, ये याद रखना, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में तोड़ने का काम कौन करती है? लाइपेज एंजाइम। कहाँ से निकली थी बताओ? अभी बताया था हमने, पीछे का डायग्राम पलट के देखो, अभी बताया था किसमें? पेप्सी, ओ क्या कहते हैं, पैंक्रियाज में जो एंजाइम थी लाइपेज, वही एंजाइम इसको तोड़ रही है। किसको? फैट मालिक्यूल को। फैट मालिक्यूल ये भी क्या है?
फैट मालिक्यूल है, फैट मालिक्यूल है। फैट मालिक्यूल को पहले इमल्सीफाई किया, फिर बाद में इस पे एंजाइम काम करके उसको तोड़ दी, कंप्लीट digestion कर दिया। तो हमने फैट का देखा, क्या देखा? फैट का देखा। किसके जरिए? बाइल के जरिए, बाइल के जरिए। और दूसरा काम क्या करेगा मेरे लाल? दूसरा काम, ये था पहला काम, हम्म, ये था पहला काम। अब दूसरा काम क्या करेगी? दूसरा काम, जो एसिडिक फूड था उसको कन्वर्ट कर देगी एल्कलाइन में। Acidic food, acidic food of stomach converts into alkaline, क्षारीय, उसमें कन्वर्ट कर देना। समझ रहे हैं ना? ध्यान रखना दो बातें, ये पूछा जाता है। एसिडिक फूड को, एसिडिक खाने को जो स्टमक में, पेट में था, उसको कन्वर्ट कर देना किसमें? क्षारीय में, ताकि उस पर अच्छी तरीके से सारी चीज़ें हो सकें और बाइल साल्ट लग के उसको क्या करेगा? पचाएगा फैट के मालिक्यूल को। तो ये बाइल का भैया एक्शन है, काम है, ध्यान रखना। बाइल का काम बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है NDA में, पूछा गया है, ध्यान रखना NDA में, ठीक है। अब बाइल जूस के बाद हम दूसरी बात करेंगे, किसकी? चलिए जान लेते हैं। अच्छा, ये एंजाइम लाइपेज कहाँ की है? ये है पैंक्रियाज की। कहाँ की है बताओ भाई? पैंक्रियाज की एंजाइम है, जल्दी से बताओ ना। बाइल ने क्या किया? बाइल ने सिर्फ इतना काम किया, लेकिन आगे का काम पैंक्रियाज की एंजाइम करेगी और फैट को तोड़ देगी। समझ गए? समझ गए? चलिए अब आगे बढ़ेंगे। बाइल जूस के बाद दूसरा जूस पढ़ेंगे। कौन सा जूस? उसको देख लीजिए। तो सिंपल सी बात है, बाइल जूस में कोई एंजाइम नहीं होती है, उसमें पिगमेंट और बाइल साल्ट होता है। बाइल साल्ट का काम होता है एक तो जो एसिडिक खाना है कहाँ, स्टमक में, उसको बदल देना क्षारीय में ना, अम्लीय को क्षारीय में बदलना। दूसरा बाइल साल्ट का काम है बड़े बड़े फैट के मालिक्यूल को हम एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते, तो उसको पहले क्या करते हैं, बाइल साल्ट उस पर लग करके छोटे में तोड़ेगा ना। अब उसके बाद उस पर एंजाइम काम करके कंप्लीट तरीके से तोड़ करके फैटी एसिड ग्लिसरॉल में फ्री कर देगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट दूसरा काम किसका? दूसरा काम किसका? दूसरा काम है भैया बाइल जूस हो गया, पैंक्रियाटिक जूस का। Pancreatic and pancreatic and intestinal juice, सीधा लिख लो क्योंकि उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं है। इंटेस्टाइनल जूस।
दोनों जूस का काम देखेंगे। दोनों जूस मिलके क्या करेंगे? सिंपल सी बात है, कार्बोहाइड्रेट को, कार्बोहाइड्रेट को किसमें तोड़ देंगे भाई? कार्बोहाइड्रेट्स को तोड़ देंगे किसमें? एमाइलेज एंजाइम होगी। ए यार ये क्या हो रहा है? एमाइलेज एंजाइम होगी। एमाइलेज एंजाइम किसमें तोड़ देगी? शुगर में। शुगर क्या है? ग्लूकोज। क्या है? ग्लूकोज। ठीक है। एमाइलेज एंजाइम कहाँ थी? कहाँ थी बताओ बताओ। पैंक्रियाज में थी भाई। और कहाँ? छोटी आंत में, सक्कस इंटेरिकस इंटेस्टाइनल जूस में थी। इसने कार्बोहाइड्रेट को तोड़ दिया, किसमें? शुगर में। दूसरा, अगर हम बात करें प्रोटीन को, पेप्टोन्स कहाँ था? पेप्टोन्स और प्रोटियोजेज, पेप्टोन्स एंड प्रोटिएजेस, प्रोटियोसेस। प्रोटीन का जो पार्शियली डाइजेस्टेड था, याद करो, पार्शियली डाइजेस्टेड कहाँ था? पार्शियली डाइजेस्टेड इंटेस्टाइन में, याद करो, sorry partially digested in stomach में। जो स्टमक में पूरा पचा नहीं था प्रोटीन, इसको क्या करेगी? इसको एंजाइम, कौन सी एंजाइम? ट्रिप्सिन। कौन सी एंजाइम? ट्रिप्सिन। और कौन? काइमोट्रिप्सिन। ये क्या करेगी? तोड़ देगी। किसमें तोड़ देगी? किसमें? अमीनो अम्ल में। किसमें? Amino acid, amino acid, amino अम्ल में। क्योंकि प्रोटीन किससे मिलके बना होता है? अमीनो अम्ल से मिलके बना होता है। तो जो अमीनो अम्ल से मिलके बना है वो टूट जाएगा, वो टूट जाएगा। ठीक है ना। प्रोटीन या पेप्टोन्स या प्रोटियोजेस किससे मिलके बना है लाल? अमीनो अम्ल से। तो टूट दे, तोड़ देगी कौन? ट्रिप्सिन। एमाइलेज एंजाइम कार्बोहाइड्रेट को तोड़ देगी, स्टार्च को तोड़ देगी भाई। स्टार्च को याद करो, स्टार्च रोटी में है, केला में है ना, जो तीस परसेंट पचा था, जो इंटेस्टाइन में भी पूरा नहीं, छोटी आंत, ओ सॉरी, जो स्टमक में भी पूरा नहीं पचा था, माउथ में भी पूरा नहीं पचा था, उसको कहाँ पचाया जाएगा पूरी तरीके से? छोटी आंत में ना। पेप्टोन्स प्रोटियोजेज जो स्मॉल स्टमक में पूरा तरीके, पूरी तरीके से नहीं पचा था, उसको भी पचा दिया जाएगा। और कौन बचा? आ, और फैटी एसिड ग्लिसरॉल तो हो ही चुका है ना। न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड अम्ल, ये भी कौन एंजाइम आएगी? न्यूक्लिएज। कौन आएगी? न्यूक्लिएज। और क्या करेगी? इसको पचा देगी। किसमें? जरा देखिए किसमें? न्यूक्लियोसाइड में। न्यूक्लियोसाइड क्या सीधा आप कह सकते हैं आ, शुगर, नाइट्रोजनस बेस, फास्फेट। ठीक है, इतनी बातें हैं। फैट को कैसे डाइजेस्ट किए थे आप याद करो। फैट को लाइपेज ने तोड़ा था। बोलो बोलो, फैट को किसने तोड़ा था? फैट को किसने तोड़ा था? फैट ग्लोब्यूल को तोड़ा था लाइपेज ने। कैसे तोड़ा था? किसमें? फैटी एसिड और फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। बस यही चार प्रकार के खाने हैं हमारे पेट में, चारों प्रकार के खाने को पूरा पचा देता है। ठीक है, समझ गए? तो कंप्लीट digestion कहाँ हुआ? छोटी आंत में। अब absorption जो भी पच करके ये छोटे में सिंपल में कन्वर्ट किए हैं, इन्हीं को वापस एब्जॉर्ब करके कहाँ पहुंचा दिया जाएगा? लीवर में, और लीवर से ब्लड में, जहां जरूरत होगी वहां वहां जाएगा। तो लास्ट लिखेंगे, लास्ट absorption. ये ध्यान रखना, पूछा जाता है प्रोडक्ट किसका क्या होगा, ये, ये और ये तो उतना नहीं आता, ये ना, ये चीज़ें ज़्यादा पूछी जा सकती हैं आपसे कि फैट को पूरा पचाएंगे तो किस में पचेगा? फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में। कहेगा प्रोटीन या प्रोटीएजेज या पेप्टोन्स को जब तोड़ेंगे तो किस में जाएगा? अमीनो अम्ल में ना। स्टार्च को जब पचाएंगे तो किसमें? शुगर में या ग्लूकोज में। समझ गए क्या? याद रखना। आगे बढ़ें, नेक्स्ट absorption. तो यहाँ एक लाइन लिखेंगे नोट में।
नोट में लिखेंगे कंप्लीट, पूरा, कंप्लीट digestion कहाँ होता है? Complete digestion occur in small intestine, small intestine छोटी आंत में, ठीक है ना। absorption क्या होता है वो जानेंगे। Absorption simple, simple digested food, simple digested food absorbs, absorbs by intestine, intestinal wall, आंत की दीवार, थ्रो किसके जरिए? थ्रो विलाई। विलाई क्या होती है? बहुत इंपॉर्टेंट। छोटी आंत में उंगली जैसा स्ट्रक्चर होता है, रेशे जैसा, और ये सब क्या करते हैं? पचे हुए खाने को सोख करके कहाँ पहुंचा देते हैं? लीवर में। Through villi and stored in liver. कहाँ स्टोर किया जाता है? लीवर में, ठीक है। तो ये है absorption ना, ये है absorption. अब जब जरूरत पड़ेगी तो लीवर हर जगह भेज देगा खून में। लीवर से कहाँ जाएगा? ब्लड में। लीवर ट्रांसपोर्ट इनटू ब्लड, कहाँ पहुंचा देगा? खून में। और ब्लड से फिर फाइनली, फाइनली रीच कर जाएगा कहाँ बोलो? रीच इन द सेल, कोशिका के अंदर पहुंच जाएगा। और कोशिका के अंदर पहुंचने के बाद हम रिस्पायरेशन करके एनर्जी पा लेंगे। यही खाना का पूरा वो है, ठीक है ना। जब कोशिका में पहुंचेंगे तो कोशिका में इसी खाने से कैसे तोड़ करके हम एनर्जी पाएंगे उसको जानेंगे रिस्पायरेशन में, ठीक है ना। तो आज ये digestion की पूरी कहानी होती है यहाँ से समाप्त। इसके आगे बड़ी आंत की बात करें तो बड़ी आंत में कुछ होता नहीं मेरे भाई। बड़ी आंत में केवल केवल पानी एब्जॉर्ब होता है, नो digestion नो absorption, ठीक है ना। तो सिंपली एक लाइन और लिखेंगे, लास्ट, लार्ज इंटेस्टाइन, बड़ी आंत, large intestine, large intestine do not.
ये सिंपल लिखेंगे, no digestion, no digestion and absorption, and absorption occur in, occur in large intestine, occur in large intestine. खाने का किसी भी प्रकार का digestion और absorption कहाँ नहीं होता है? बड़ी आंत में। तो बड़ी आंत में केवल और केवल पानी सोखा जाता है बस। Only last, only water absorbs in large intestine, ठीक है ना। केवल केवल पानी एब्जॉर्ब किया जाता है किसमें? बड़ी आंत में, इसके अलावा और कोई काम नहीं होता। ठीक, तो यहाँ से ये पार्ट खत्म होता है किसका? Digestive system का। एक बार अपना निकाल करके पढ़ लीजिएगा। और फिर से सभी को एक बार फिर से ढेर सारा धन्यवाद देखने के लिए और ढेर सारी शुभकामनाएं किसकी? दीपावली की, ठीक है ना। तो दीपावली का त्यौहार जश्न के साथ मनाइए और हमने आपको जो बताया है उस बात का पालन करते हुए मेरे लाल की कोई पटाखों का इस्तेमाल ना करिए, क्योंकि पॉल्यूशन जितना होगा आगे चल के आज हमें नहीं तो आने वाली पीढ़ियों में वो समस्याएं देखने को मिलेंगी। अपने नेचर को, अपने एनवायरनमेंट को साफ स्वच्छ बनाए रखिए, क्योंकि उसी एनवायरनमेंट में हमको जीना है और वही सांस को लेना है। जितना हम सांस को पॉल्यूटेड पॉल्यूट करेंगे वही polluted water, polluted water, polluted क्या कहते हैं एयर, वही हमको लेना पड़ेगा और हमारे आर्गन उसके लिए जिम्मेदार होंगे, डैमेज होंगे ना, तो वो समस्याएं हम ही को झेलना पड़ेगा। तो इसलिए सजग रहिए, होशियार रहिए, दीप जलाइए, पॉजिटिव एनर्जी बिखेरिए। सभी को एक बार फिर से ढेर सारा धन्यवाद और ढेर सारी शुभकामनाएं दीपावली की। जय हिंद।